तो दोस्तों, आप लोग वीडियो में देख रहे हैं ullu ऐप की नई web series relationship counsellor part two episode number four. तो दोस्तों, आप लोगों ने एपिसोड नंबर थ्री में देखा कि सीजल कार्तिक के साथ झगड़ा करके मेघना के घर पर आ जाती है और उसके बाद मेघना राजीव को बोलती है कि हमको हर हालत में इन दोनों का रिश्ता टूटने से बचाना है। अब तुम एक काम करो, तुम सीजल को समझाओ और मैं कार्तिक को समझाती हूँ। और दोस्तों, ये दोनों एक दूसरे को समझाने के लिए कोशिश में लग जाते हैं। पहले मेघना कार्तिक के घर आती है और इसको समझाने की कोशिश करती है, लेकिन कार्तिक जिस तरीके से मेघना के साथ बातें करता है, इसको अंदर से डर लग, डर लगने लगता है कि कहीं ये इसको भी ना ठोक दे। और दोस्तों, बड़ी मुश्किल से ये इसके घर से जान बचाकर यहाँ से निकल लेती है। अब रात को राजीव ऑफिस के बाद घर पर आता है और अपनी वाइफ मेघना से पूछता है कि तुम कार्तिक को समझाने के लिए गई थी तो क्या हुआ? तो ये बताती है कि कार्तिक का कहना है कि जब भी वो सीजल के साथ सेक्स करता है तो सीजल को इसके साथ सेक्स करने में प्रॉब्लम होती है। तो इससे एक बात तो साफ है कि इन दोनों की असली वजह सेक्स ही है। तो कार्तिक बोलता है कि हम दोनों इन दोनों को एक दो बार और समझाने की कोशिश करते हैं, अगर ये समझ जाते हैं तो ठीक है, नहीं तो उनको टाटा बाय बाय बोल देंगे, हम अपनी एनर्जी वेस्ट क्यों करें। तो ये बोलते हैं कि आप ठीक कहते हो। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मेघना अपने पति के साथ पलंग तोड़ करना शुरू कर देती है और थोड़ी देर में हमको पता चलता है कि इसका पति इसको खुश नहीं कर पाता। अब दोस्तों सुबह को मेघना बिना कुछ बताए ऑफिस के लिए नि-, निकल जाती है, क्योंकि रात को राजीव इसके साथ सही से पलंग नहीं तोड़ पाया। अब राजीव मेघना को ढूंढने लगता है तो सीजल बताती है कि वो तो ऑफिस के लिए चली गई। तो ये बताता है कि लेकिन उसने तो मुझको नहीं बताया कि वो ऑफिस जा रही है। अब दोस्तों घर में राजीव और सीजल अकेले होते हैं और एक दूसरे के साथ बातें करना शुरू कर देते हैं। फिर राजीव सीजल के साथ भी पलंग तोड़ करने के ख्वाब देखना शुरू कर देता है। अब दोस्तों कार्तिक मेघना को कॉल करता है और इसको बताता है कि भाभी मुझको तुमसे सीजल के बारे में कुछ अर्जेंट बात करनी है, तो तुम प्लीज़ मेरे अभी घर पर आ जाओ। लेकिन मेघना इसके घर आने में हिचकिचाहट महसूस करती है, क्योंकि इसको डर होता है कहीं ये इसको अपने घर पर बुलाकर इसका पलंग ना तोड़ दे। तो इसको बताती है कि हम घर पर नहीं कहीं और मिलेंगे। तो ये बताता है ठीक है, अगर तुम घर पर नहीं आना चाहती तो तुम कैफ़े में आ जाओ। अब दोस्तों मेघना कैफ़े में पहुंच जाती है और इसके वहां पर पहुंचने से पहले कार्तिक इसके जूस के गिलास में नशे की गोली मिला देता है और इसको पिला देता है। और दोस्तों इसी के साथ वेब सीरीज़ का एपिसोड नंबर फोर भी वहीं पर समाप्त हो जाता है। तो।